Dear students, welcome back to Meridian Overseas. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आई हूँ, जो क्या है, एक सबसे बड़ा सवाल जो हर वो स्टूडेंट जिसे यूएस यूनिवर्सिटीज में पढ़ना है उनके दिमाग में होता है कि क्या हम फंडिंग की रिक्वायरमेंट्स पूरी कर पाएंगे जितनी यूनिवर्सिटी हमें फंड शो करने के लिए बोलेगी ड्यूरिंग द आई ट्वेंटी या वीज़ा के दौरान, क्या हम वो रिक्वायरमेंट कंप्लीट कर पाएंगे? मेरे फादर के पास, मेरे मदर के पास तो इतनी सेविंग्स है, अगर उन्होंने उससे ज़्यादा मांग लिया तो हम कैसे मैनेज करेंगे? सपोज एक यूनिवर्सिटी ने आपसे एक्स वाई जेड अमाउंट मांगा है, मान लो फिफ्टी लैक्स मांगा है, फॉर एन एग्जाम्पल फिफ्टी लैक्स मांगा, लेकिन आपके फादर के पास थर्टी फाइव लैक्स की सेविंग्स है, उससे ज़्यादा आपको लोन लेने में भी दिक्कत आ रही है, आपको कोई और सोर्स समझ में नहीं आ रहा है। उस केस में हम क्या कर सकते हैं, आप अपने relatives को, इमीडिएट relatives से हेल्प ले सकते हैं। आपको पैसा नहीं लेना है उनसे अपने अकाउंट में, आप उन्हीं के अकाउंट स्टेटमेंट शो कर सकते हैं with an affidavit that they are ready to sponsor you. आपका कोई भी इमीडिएट रिलेटिव हो सकता है, लाइक आपके चाचा, मामा, ताऊजी, नाना नानी, दादा दादी, मासी, बुआ, कोई भी आपका इमीडिएट रिलेटिव जो एक जस्टिफाइड ब्लड रिलेशन में आता हो, उनसे आप ये सपोर्ट ले सकते हैं। बट हाँ, अगर आप अपने किसी इमीडिएट रिलेटिव से सपोर्ट लेते हैं तो बिल्कुल आपके वीज़ा इंटरव्यू में ये क्वेश्चन ज़रूर हो सकता है कि ये आपको स्पॉन्सर क्यों कर रहे हैं, आपके PARENTS यानी मम्मी पापा के अलावा आपको ये X Y Z person sponsor क्यों कर रहे हैं। तो वो आपको आंसर पहले ही प्रिपेयर करके जाना पड़ेगा कि चाहे आपके मामा जी हैं, चाहे आपके चाचा जी हैं, मासी हैं, बुआ हैं, नाना नानी, दादा दादी, क्यों आपको स्पॉन्सर करने के लिए रेडी हुए हैं। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो आज मुझे लगता है आपको जो मैंने बताया है कि भाई PARENTS के साथ आपके relatives भी आपको स्पॉन्सर कर सकते हैं, ये आपकी काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। लेकिन अगर आपको डिटेल्ड में और ज़्यादा जानना है इसके बारे तो आप बिल्कुल हमें कांटेक्ट कर सकते हैं application02@meridean.org पे, या फिर अगर आपको लगता है फेस टू फेस मिलकर डिस्कस करना चाहिए तो आप हमारे किसी भी ब्रांच पर विजिट कर सकते हैं, या फिर ऑनलाइन काउंसलिंग लेने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं। तो आई होप जो मैंने आज आपको इन्फॉर्मेशन दी है आपके लिए काफ़ी यूजफुल रही होगी। ऐसी और यूजफुल इन्फॉर्मेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।